हेलो एवरीवन, आज न्यू वैकेंसी में फॉरेस्ट गार्ड की वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। फॉरेस्ट गार्ड जिसे वन रक्षक भी कहते हैं, इसका नोटिफिकेशन आया है चार सौ चौरासी पोस्ट के लिए। इसमें जो टोटल पोस्ट है, टोटल पोस्ट है चार सौ चौरासी। फॉरेस्ट गार्ड यानी कि वन रक्षक की यह भर्ती निकाली गई है। और मैं आपको बता दूं, ये जो भर्ती है बिहार बोर्ड ने निकाली है, यानी कि भारत में भारत का कोई भी नागरिक इसमें इस पोस्ट में अप्लाई कर सकता है। ये वेबसाइट है उनकी www.csbc.bih.nic.in। इस वेबसाइट पर जाकर आप सिलेबस चेक करते हैं, वहाँ कर सकते हैं, वहाँ से जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो चार सितंबर रहेगी। अभी इसके फॉर्म चल रहे हैं अगस्त में, चार सितंबर को इसकी लास्ट डेट रहेगी। एजुकेशन क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू, यानी कि मिनिमम आपका ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है। एज जो रहेगी इसमें मिनिमम जनरल के लिए अट्ठारह साल और मैक्सिमम तेईस साल के आप होने चाहिए जनरल के लिए, जनरल कैटेगरी के लिए। ओबीसी के लिए अट्ठारह से पच्चीस, और वही बात की जाए एस सी एस टी के लिए तो अट्ठारह से अट्ठाईस साल की आपकी एज होनी चाहिए। यह है बिहार बोर्ड वन रक्षक की हम बात कर रहे हैं। इसमें क्या क्या क्राइटेरिया रहेंगे, सिलेबस क्या है इसका और चयन प्रक्रिया क्या रहेगी, उसके बारे में डिटेल से बात करते हैं। फॉर्म भरने के बाद में जो है आपकी चयन प्रक्रिया जो रहेगी, लिखित परीक्षा और दक्षता परीक्षा। लिखित परीक्षा क्या इसमें ली जाएगी और उसके बाद में दक्षता परीक्षा ली जाएगी। ऊंचाई जो है पुरुष के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और एस सी एस टी के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर होना जरूरी है। सीना इक्यासी सेंटीमीटर और 79 सेंटीमीटर एस सी एस टी के लिए सीना होना चाहिए, ठीक है। फुलाने के बाद में दोनों कैटेगरी के लिए पाँच सेंटीमीटर फुलाव मांगा गया है, दोनों सेंटीमीटर दोनों के लिए एस सी एस टी या फिर जनरल ओबीसी की बात की जाए। अगर दौड़ की बात की जाए तो पैदल चलकर चार घंटे में पच्चीस किलोमीटर सभी के लिए, चाहे वो जनरल कैटेगरी से हो, चाहे फिर एस सी एस टी से हो या फिर ओबीसी से हो, सभी कैटेगरी के लिए जो इसमें मांगा गया है चार घंटे में आपको पच्चीस किलोमीटर दूरी तय करनी रहेगी। अच्छा, इसमें जो है पेपर पैटर्न जो रहेगा, इसमें टोटल आपको दो घंटे का टाइम मिलेगा और इसमें आपको सौ सवाल करने हैं। दो घंटे के टाइम में आपको सौ सवाल कंप्लीट करने रहेंगे, ठीक है। मैं आपको बता दूं इस पेपर में नेगेटिव मार्किंग भी है, एक बटा तीन, यानी कि हर तीसरे में से अगर आपके पास एक सवाल गलत है तो एक नंबर काटा जाएगा। कहने का मतलब ये है कि आपके मान लो पाँच सवाल किए आपने और आपके दो पाँच सवाल के मान लो पंद्रह नंबर हो गए, ठीक है। तो आपके अगर मान लो तीन सवाल गलत हैं, तीन सवाल गलत पर आपका एक सवाल कट हो जाएगा, तो आपके कितने सवाल सही माने जाएंगे, एक सवाल सही माना जाएगा। कहने का मतलब ये है कि हर तीन सवाल गलत होने पर आपका एक सही सवाल कट जाएगा। दूसरी बात की जाए पेपर पैटर्न की, तो आपके टोटल सवाल जो इसमें रहेंगे वो सौ सवाल रहेंगे। सौ सवाल आपको दो घंटे में करने हैं, यानी कि एक सौ बीस मिनट में आपको सौ सवाल करने रहेंगे। इसका जो पैटर्न है, तीस सवाल जो है आपके करंट अफेयर्स और भारत जीके, इंडिया जीके के में से आएगा, history of India, national geography, और नेशनल इवेंट जो भी हैं, करंट अफेयर्स वगैरह में से आपके तीस सवाल पूछे जाएंगे। वहीं बात की जाए इसमें कुछ छः छः सवाल को ऐसे क्राइटेरिया दिया हुआ है, ज्योग्राफी में से इतने सवाल आएंगे, इंडियन पॉलिटी में से भी छः सवाल आएंगे, इंडियन हिस्ट्री में से छः सवाल, करंट अफेयर में से भी छः सवाल आएंगे आपके, और कॉन्स्टिट्यूशंस में भी छः सवाल आएंगे। तो इस तरह से आपकी इंडिया जीके और करंट अफेयर मिला के तीस सवाल बनते हैं और तीस सवाल आपके एक सौ बीस मार्क्स के होंगे, ठीक है। उसके बाद में बात की जाए पार्ट टू, चार पार्ट है इसके अंदर। पार्ट टू में अगर बात की जाए पच्चीस सवाल आपके रहेंगे, पच्चीस सवाल जो आपके सौ मार्क्स के रहेंगे। इसमें आपके मैथमेटिक्स रहेगा, रीजनिंग रहेगा, और रीजनिंग और मैथमेटिक्स में जो है आपका ज़्यादातर जो भी है बार चार्ट वगैरह आएगा आपके, डाटा इंटरप्रिटेशन चार्ट्स वगैरह आपने पढ़े होंगे बचपन में, इस, इस टाइप के चार्ट बना के, लाइन चार्ट होता है, बार चार्ट होता है, ठीक है, ऐसे राउंड राउंड वाला होता है एक, ठीक है, ऐसे चार्ट होता है जिसमें आपसे डिवाइड कर दिया जाता है। जैसे मान लो चार कैटेगरी है यहाँ पर, जैसे इंग्लिश में आपके इतने सब्जेक्ट आए, मैथ में इतने आए, साइंस में इतने आए, तो इस तरह से सभी का अलग अलग पार्ट निकालना हो गया। इस टाइप के सवाल ज़्यादा पूछे जाएंगे। रीजनिंग भी आपकी आएगी, यहाँ पे पाँच सवाल रीजनिंग के बीस मार्क्स के रहेंगे। इस तरह से आपका पच्चीस सवाल साइंस से भी आएंगे, जनरल साइंस से भी आपके पच्चीस सवाल रहेंगे सौ मार्क्स के। और इसी तरह से general issues on environmental ecology, ये आ, कुछ पार्ट्स हैं इसके अंदर, तो इसमें से भी कुछ पाँच सवाल, बीस सवाल इस तरह से रहेगा। पच्चीस सवाल साइंस में से रहेगा और बीस सवाल जो है आपका हिंदी लैंग्वेज में, हिंदी लैंग्वेज में आपके बीस सवाल आएंगे, वो अस्सी मार्क्स के रहेंगे। तो इसलिए मैं आपको बता दूं ये पेपर जो है आपके सौ सवाल आपके इस पेपर में आएंगे, एक सौ बीस मिनट में आपको करने हैं। और चार पार्ट में आपके, अगर मैं बता दूं, चार पार्ट में आपके तीस, पच्चीस, पच्चीस, बीस, यानी कि इंडिया जीके और करंट अफेयर में से तीस सवाल आएंगे, मैथ और रीजनिंग में से पच्चीस सवाल, साइंस में पच्चीस सवाल और हिंदी में बीस सवाल। तो ये आपका बिहार बोर्ड का पैटर्न रहेगा। Thank you very much.